साथियों नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे, उम्मीद है एकदम फर्स्ट क्लास होंगे। reasoning से एक और उपयोगी वीडियो टॉपिक रहेगा फाइंड द missing number, यानी आप लोगों को मिसिंग नंबर फाइंड करना होगा। एक सीरीज़ आप लोगों को बनती हुई दिखाई देगी। सबसे पहला सवाल देखिए, जैसे कि यहाँ लिखा हुआ है पंद्रह, दूसरे कॉलम में दो सौ पच्चीस, तीसरे कॉलम में तीस। इसी प्रकार से पंद्रह के नीचे सात, तीन, दो सौ पच्चीस के नीचे सत्तर, और यहाँ आपको फाइंड करना है। फिर इसके नीचे बीस है, फिर इसके नीचे आठ है। आप लोग बताइए क्वेश्चंस में से कि कौन सा यहाँ इन चार ऑप्शंस में से यहाँ प्रश्नवाचक की जगह आएगा, इसका स्थान ग्रहण करेगा। आप लोग ये वीडियो रोक के भी देख सकते हैं, अपना लॉजिक लगा के भी देख सकते हैं, ठीक है ना। मैं आप लोगों को दस से पंद्रह सेकंड का समय भी दूंगा, हालांकि इतनी जल्दी पॉसिबल नहीं होता दस से पंद्रह सेकंड में ये क्वेश्चन करना, ठीक है ना। तो फिर आप लोग इस वीडियो को रोक लीजिए और फिर अपना मतलब लॉजिक लगाइए और उसके बाद में मिलान कर लीजिए मेरे वाले लॉजिक से। देखिए इसने किया क्या है, इसमें इसका राइट आंसर अगर आप लोगों का आया है बारह, तो बिल्कुल ठीक आप लोगों का आंसर है बारह। किस प्रकार से आएगा, इसने पहले वाले को लिया है और अंतिम को लिया है, पहले और तीसरे को, इनकी गुना की है पंद्रह गुना तीस, पंद्रह गुना तीस कितना होता है पैंतालीस, यानी कि ये हो जाएगा चार सौ पचास। इस चार सौ पचास का आधा कर दिया, यानी कि बटे दो करके यहाँ आप लोगों का दो सौ पच्चीस लिख दिया है। इसी प्रकार से अगले कॉलम में इसने किया क्या है, इसकी और इसकी आपस में गुना की है। बीस सत्ते कितने होते हैं दोस्त, एक सौ चालीस होते हैं, और एक सौ चालीस का आधा किया गया है सत्तर, उसे यहाँ लिख दिया गया है। इसी प्रकार से आप लोग पहले और तीसरे की गुना करेंगे तो तीन गुना आठ कितना हो जाएगा, ये चौबीस हो जाएगा, और चौबीस का जब आप लोग आधा करेंगे तो कितना आएगा, बारह आएगा, जो कि ऑप्शन नंबर ए में बिल्कुल ठीक दिया हुआ है। ये लॉजिक इसमें लगना था। अगले वाले में आप लोग लॉजिक लगाइए, क्वेश्चन नंबर टू है, आप लोग देख देखिए कि आप लोगों के दिमाग में ये सेट आता है कि नहीं आता है। बहुत सरल क्वेश्चन है, बहुत सरल क्वेश्चन है, एग्जामिनर इस प्रकार से आपसे पूछता ही पूछता है। देखिए भैया इसमें क्या लॉजिक है, जल्दी से देखिए इसमें क्या लॉजिक है। नवासी, इक्यासी, चौंसठ या तिरसठ, इनमें से कौन सा ऑप्शन इसका फाइनल होगा। देखिए अगर आपने इसका आंसर लगाया है इक्यासी को तो बिल्कुल ठीक है। वो किस प्रकार से, देखिए पहले और दूसरे की गुना आठ चौक बत्तीस और तीसरा वाला प्लस आठ चौक बत्तीस और तीन कितने हो जाएंगे दोस्त, पैंतीस लिख दिया यहाँ पे। इसी प्रकार से पहले और दूसरे की गुना सात छिंग बयालीस, ये प्लस बयालीस और सात कितना होता है उनचास, नीचे लिख दिया। इसी प्रकार से आप लोग पहले इनकी गुना करिए, नौ अट्ठे बहत्तर, बहत्तर में आप लोग नौ जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा क्वेश्चन मार्क की जगह इक्यासी। ये बहुत अच्छे तरीके से आप लोगों के समझ में आ गया होगा। तो इस सवाल का राइट आंसर था दोस्त इक्यासी। अगर आपने ये लॉजिक लगाया तो बिल्कुल ठीक था।
सवाल नंबर तीन में आप लोग लॉजिक पकड़िए। सवाल नंबर तीन को देखिए, सात छः आठ पाँच चार नौ तीन दो एक तिरासी छप्पन प्रश्नवाचक की जगह क्या आएगा। आप लोगों को थोड़ा समय बिल्कुल दूंगा तो आप लोग बिल्कुल इसे बता पाएंगे। थोड़ा सा टफ सवाल है, थोड़ा सा टफ सवाल है, लेकिन लॉजिक कुछ इस प्रकार से ही लगेगा दोस्त, याद रखना। देखिए इसने किया क्या है, सात का वर्ग किया है, सात का वर्ग यानी कि उनचास उसे सामने लिख दिया। पाँच का वर्ग किया है, पाँच का वर्ग होता है दोस्त पच्चीस, उसे सामने लिख दिया। तीन का वर्ग होता है नौ, और इन सबको सम कर दिया है, जोड़ दिया है। कैसे? नौ पाँच चौदह, चौदह नौ होते हैं तेईस, तेईस का तीन हासिल दो, चार दो छः दो आठ, यानी कि इन सभी के वर्ग करके इसने जोड़ रखे हैं। इसी प्रकार से आप लोग आठ का वर्ग कीजिए चौंसठ आएगा, लिखिए। नौ का वर्ग कीजिए इक्यासी आएगा, एक का वर्ग करेंगे एक आएगा, ये कितना आएगा फिर चार दो छः, किसी के अंतिम अंक में छः है, ये दोनों तो कट ही गए, ये दोनों बचे हुए जिसके अंतिम अंक में छः है, तो चार दो छः, ठीक है ना, आठ छः चौदह, यानी कि आठ छः हो गया चौदह, एक सौ छियालीस आएगा बिल्कुल इसका राइट आंसर। तो ये वर्ग करके इसने आपस में जोड़ रखे हैं। इस क्वेश्चन को आप लोग ध्यान से कर सकते हैं, ध्यान से इसका स्क्रीनशॉट ले लो और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछ सकता है आप लोगों से एग्जाम में। अगला सवाल करते हैं सवाल नंबर चार, लगाइए लॉजिक सवाल नंबर चार में कि चार नौ छः आठ तीन छः बीस पंद्रह प्रश्नवाचक, यहाँ क्या आएगा, यहाँ इसमें क्या आएगा। बहुत अच्छा सवाल है भाई, यहाँ प्रश्नवाचक की जगह बताइए यहाँ क्या आएगा इन चारों ऑप्शन में से, बताइए। रोक कर आप लोग अपने पास इसे वीडियो को रोक लीजिए क्वेश्चन हल करने से पहले, फिर क्वेश्चन को हल कर लो और मैच कर लो, ठीक है ना। देखिए इसने किया क्या है, इनकी आपस में गुना किया है, चार अट्ठे बत्तीस, आप कहेंगे सर ऐसे नहीं है, गलत है ये, ये ऐसे नहीं है, बिल्कुल आपकी बात बिल्कुल जायज़ है, ये ऐसे नहीं है, ये ऐसे नहीं है। इसने किया क्या है, इसने किया क्या है बताइए ज़रा, आप लोग और लॉजिक लगाइए, कुछ और लग जाता हो तो। ये बीस लाया है आठ से और चार से। देखिए इसने किया क्या है, बीच वाले के साथ में, बीच वाले के साथ में दो की गुना किया है और ये जो पहला अंक है ना इसे जोड़ दिया है। आठ दूनी सोलह और चार बीस हो गया। फिर तीन के साथ में इसने दो की गुना किया है, फिर पहले वाले को जोड़ दिया है, तो तीन दूनी छः और नौ पंद्रह हो गया। अब आप क्या करेंगे, इसके साथ पहले तो दो की गुना कीजिए, फिर उस वाले को जोड़ दीजिए, छः दूना बारह, बारह और छः कितने हो गए अठारह। अब बिल्कुल ठीक है, बीच वाले के साथ में दो की गुना करके प्रथम जो अंक है उससे इसने जोड़ दिया। ये लॉजिक लग रहा था इसमें, ठीक है ना, आसान लॉजिक नहीं था पकड़ना।
चलो आगे आओ, सवाल नंबर पाँच पे अठारह सोलह सात पैंतीस पच्चीस प्रश्नवाचक। अब की बार यहाँ बताना है कि क्या आएगा। सात चौबीस तेईस बत्तीस इसके नीचे लिखा हुआ है दूसरे वाले में, और अट्ठावन पैंसठ तीसरे वाले कॉलम के नीचे लिखा हुआ है। पकड़िए क्या लॉजिक इसमें हो सकता है। पकड़िए अठारह पैंतीस सात से कैसे चौबीस लाया जा सकता है, छब्बीस पच्चीस तेईस से कैसे बत्तीस लाया जा सकता है। तो आप लोग देखेंगे कि कैसे लाया जा सकता है। देखिए एक तरीका है इसका लाने का। इसने किया क्या है, दोनों बीच वालों को जोड़ दिया है। पैंतीस और सात कितना हो जाएगा दोस्त, पैंतीस सात हो जाएगा बयालीस, और पहले वाले को इसने माइनस कर दिया, माइनस अठारह कितना आया चौबीस लिख दिया यहाँ पे। तो ये बीच वालों का दोनों का योग पच्चीस और तीन, पच्चीस और तेईस कितना हो जाएगा अड़तालीस, और अड़तालीस में से पहले वाले को जब माइनस करेंगे सोलह को तो बत्तीस आएगा, बिल्कुल ठीक है। अब बीच वाले को यहाँ इसके साथ जोड़ना होगा, यहाँ इसके साथ जोड़ना होगा और इसको घटाना होगा, तब पैंसठ आएगा, तब पैंसठ आएगा। तो मैं इसकी जगह क्या मान सकता हूँ, इसकी जगह x मान सकता हूँ, x plus अट्ठावन, एक्स प्लस अट्ठावन माइनस सात और बराबर किसके रख दूँ, देखिए मैं यहाँ पर इसे सॉल्व करता हूँ थोड़ा सा। X plus अट्ठावन माइनस सात बराबर कितना आ रहा था पैंसठ, पैंसठ आ रहा था ना, ठीक है। तो अब क्या होगा, इन दोनों में से ये घट जाएगा, माइनस है इक्यावन हो जाएगा, तो ये हो जाएगा x plus इक्यावन बराबर पैंसठ, और x बराबर पैंसठ में से इक्यावन माइनस हो जाएगा, कितना बचेगा चौदह बचेगा, जो कि ऑप्शन नंबर डी में बिल्कुल ठीक आ रहा है। तो आप x मान सकते हैं या फिर ऑप्शन के हिसाब से मान सकते हैं कि हमने मान लिया ऑप्शन चौदह है, चौदह और अट्ठावन का आपस में योग बनाया आपने, चौदह और अट्ठावन आठ चार बारह, ये हो जाएंगे बहत्तर, और बहत्तर में से सात अगर माइनस कर देंगे तो पैंसठ आ जाएगा। तो ऑप्शन के हिसाब से भी ये हो सकता है। छठा नंबर क्वेश्चन देखिए, दो चार छः, छः दो चार चार प्रश्नवाचक, आगे बताओ कि आगे क्या आएगा, यहाँ प्रश्नवाचक के स्थान पर क्या आएगा इन ऑप्शंस में से, बताओ भाई।
देखिए बहुत सिंपल क्वेश्चन है, कैसे इसे देखिए, छः दो आठ चार योग इसका कितना बैठ रहा, पद का बारह, छः चार दस दो इनका भी योग कितना बैठ रहा, अंतिम पद का बारह। तो चार दो छः छः के साथ में क्या मिलाएं कि जो योग बारह हो जाए, तो छः के साथ में अगर छः ही मिला देंगे तो योग बारह हो जाएगा। इसलिए ये बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन था, योग पर आधारित, योग पर आधारित था, ए विकल्प इसका राइट था। सवाल नंबर सात देखो, यहाँ सवाल नंबर सात में चार पाँच छः दो तीन सात एक आठ तीन इक्कीस अंठानवे, यहाँ प्रश्नवाचक की जगह बताओ कि प्रश्नवाचक की जगह क्या आएगा सवाल नंबर सात में। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन लॉजिक इसका थोड़ा सा हार्ड है पकड़ना, लेकिन पकड़िए। तो देखिए इक्कीस लाया है ना, ये किस प्रकार से लाया है, चार का वर्ग किया सोलह, चार का वर्ग सोलह, दो का वर्ग किया, दो का वर्ग करेंगे चार, एक का वर्ग करेंगे तो एक का वर्ग करेंगे एक, इन सबको जोड़ दो, सोलह चार बीस और एक कितना हो गया इक्कीस, यहाँ आ गया। वर्ग करके आपस में जोड़ रहा है, ये पच्चीस, ये नौ, ये चौंसठ, नौ चार तेरह पाँच, अठारह का आठ हासिल एक, छः दो आठ और एक नौ, अट्ठानवे हो जाएगा योग। योग करके मतलब वर्ग करके जोड़ दो, छः का वर्ग किया छत्तीस हुआ, सात का वर्ग किया उनचास हुआ, तीन का वर्ग किया नौ हुआ, इन सबको जोड़ो, नौ नौ अठारह, अठारह और छः चौबीस, चौबीस आप देखेंगे कि चार एक ही ऑप्शन में आ रहा है लास्ट में, तो कौन सा आ जाएगा नाइन्टी फोर, चौरानवे। वर्ग करके आपस में इसने जोड़ दिया। अगला सवाल देखो, सवाल नंबर आठ, छत्तीस पच्चीस चौंसठ सोलह नौ छत्तीस चार एक प्रश्नवाचक, ये सभी वर्ग हैं, सभी वर्ग हैं इसमें। तो ये देखिए ये छः का वर्ग है, ये छः का वर्ग, ये पाँच का वर्ग, ये आठ का वर्ग, ये चार का वर्ग, ये तीन का वर्ग और ये छः का वर्ग, ये दो का वर्ग, ये एक का वर्ग। अब की बार किसका वर्ग आएगा, अब की बार किसका वर्ग आएगा ये बताओ भाई। तो देखो इसमें सीरीज दो चार छः दो दो एक तीन पाँच, अब छः के बाद में यहाँ देखेंगे आठ के बाद में छः आया और छः के बाद में आएगा चार, यहाँ आएगा चार का वर्ग यानी कि सोलह, है ना, यानी कि चार छः आठ ऊपर की तरफ, नीचे से ऊपर की तरफ है, दो दो के अंतराल पे, दो दो के अंतराल पे। जैसे कि एक तीन पाँच का वर्ग यहाँ लिखा हुआ है, दो चार छः का वर्ग लिखा हुआ है, यहाँ छः के बाद सॉरी आठ के बाद में छः आया तो छः के बाद में क्या आएगा चार, या चार छः आठ इस प्रकार से, तो सोलह बिल्कुल इसका ठीक है। एक सौ नौ नंबर क्वेश्चन में देखो, एक सौ नौ नंबर बढ़िया सवाल है, एक सौ नौ नंबर थोड़ा जल्दी बताओ कि लॉजिक क्या है एक सौ नौ में।
देखिए लॉजिक थोड़ा सा अटपटा है। इसने किया क्या है, इसने किया है माइनस पाँच करके इस अंतिम पद की गुना, माइनस पाँच करके इस अंतिम पद की गुना, इसमें भी x माइनस पाँच करके इसमें भी इस अंतिम पद की गुना हो जाएगी। तो फिर क्या आएगा भैया, तो ज़रा बताओ फिर क्या आएगा। जैसे कि सत्रह में से अगर पाँच घटाएंगे बारह, बारह नम्मा एक सौ आठ, ठीक है। इकतीस में से पाँच घटाएंगे छब्बीस, छब्बीस अट्ठे दो सौ आठ, ठीक है। अब यहाँ प्रश्नवाचक की जगह या तो ऑप्शन के हिसाब से रख लो, ऑप्शन के हिसाब से रख लो तो आ जाएगा, तो कोई दिक्कत नहीं है। या फिर, या फिर ऐसे रख लो x माइनस पाँच गुना सात बराबर दो सौ पैंतालीस के रख लो। इसे काटोगे सात से, सात या इक्कीस, सात या इक्कीस, सात पन्ना पैंतीस, ये कट जाएगा, ठीक है ना, ये कट जाएगा। अब इस हिसाब से क्या आने वाला है इसका, ये देखो x माइनस पाँच बराबर पैंतीस और x बराबर माइनस का पाँच पल्ली तरफ जाएगा प्लस का पाँच हो जाएगा, ये पाँच जुड़ जाएगा तो x की वैल्यू चालीस आ जाएगी। तो चालीस इसका बिल्कुल राइट आंसर है। या ऑप्शन के हिसाब से रखो, ऑप्शन के हिसाब से यहाँ मान लिया हमने चालीस है, चालीस में से पाँच घटाएंगे गुना सात करेंगे दो सौ पैंतालीस आ जाएगा। ऑप्शन के हिसाब से भी आ सकता है, बीच वाले में से माइनस पाँच करके और अंतिम पद की गुना करके सामने लिख रखा है। सवाल नंबर दस देखो इंपॉर्टेंट है, पूछ सकता है सवाल नंबर दस को कि आएगा क्या यहाँ पे, यहाँ इस वाली जगह पे क्या आएगा, चौदह छत्तीस तीन, बारह छत्तीस सात, तो, तो क्या आना है यहाँ पे। देखिए बहुत सिंपल है, इसने क्या किया है, पहले वाले दोनों ऊपर वालों को जोड़ा है, चौदह और बारह कितने होंगे ये छब्बीस, नीचे वाले दोनों को जोड़ा है, सात तीन कितने हो जाएंगे दस, तो छब्बीस में दस को जोड़ के छत्तीस यहाँ लिख दिया है। ऐसे ही आप ऊपर वालों को जोड़ो, नौ और ग्यारह कितने हो गए ये बीस, ये नीचे क्या जोड़े कि चौवन आए, सोलह में क्या जोड़ें, तो पहले सोलह जोड़ दो बीस के साथ में, बीस और सोलह कितने हो गए छत्तीस, अब छत्तीस में क्या जोड़ें कि चौवन आ जाए, तो छत्तीस में अठारह जोड़ दो चौवन आ जाएगा, तो इसका सही आंसर है अठारह। अगला देखिए सवाल नंबर ग्यारह, सवाल नंबर ग्यारह में यहाँ देखो कि ऊपर जो वृत्त बना हुआ है इसकी जगह क्या आएगा, वृत्त की जगह क्या आएगा। देखिए पहले इसने किया क्या है, इन दोनों की आपस में गुना किया, आठ दूना सोलह, सोलह में एक प्लस करके सत्रह नीचे लिख दिया है, ये ठीक है। अब इसमें आगे क्या हुआ है, इस सत्रह की इसके साथ में गुना किए, सत्रह अट्ठे एक सौ छत्तीस, एक सौ छत्तीस में एक प्लस करके यहाँ लिख दिया है, ठीक है ना। अब बारी किसकी है, बारी है इन दोनों की आपस में गुना हुई सत, मतलब सॉरी देखो पहले आठ और दो की आपस में गुना हुई, फिर एक प्लस हुआ, फिर इन दोनों की गुना हुई, एक प्लस हुआ। अब की बार जो गुना होने वाली है इन दोनों की होने वाली है आपस में। एक सौ सैंतीस गुना आठ, एक सौ सैंतीस गुना आठ और प्लस एक, आठ सत्ते छप्पन, यानी ये कितना हो जाएगा एक हज़ार छियानवे प्लस एक कितना हो जाएगा एक हज़ार सत्तानवे। तो इसका राइट आंसर आएगा एक हज़ार सत्तानवे, ठीक है ना। ये लॉजिक ध्यान से देखना थोड़ा सा। अगला सवाल देखो, अब की बार बारह नंबर में पूछा है कि यहाँ प्रश्नवाचक की जगह क्या आएगा। बारह नंबर में प्रश्नवाचक की जगह क्या आएगा। देखो इसमें लॉजिक क्या है, इन दोनों की गुना है ना, फिर इससे गुना, या फिर आप कह सकते हैं सारे इनकी आपस में गुना, यानी कि तीन दूना छः, छः चौक चौबीस यहाँ लिख दिया, ठीक है। अच्छा अब क्या होगा भाई, अब यहाँ प्रश्नवाचक की जगह क्या आएगा, तीस भी है ऑप्शन में, ठीक है ना, जरा बताइए तो, बताओ जरा। अब इन दोनों की आपस में गुना, इन दोनों की आपस में गुना, फिर इससे भी गुना, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, दो दूना चार हो जाएगा, ठीक है। अब इन दोनों की आपस में, इन तीनों की आपस में गुना, गुना बनेगी जीरो गुना छः गुना पाँच। आप कहेंगे कि इसका आंसर तो तीस आ रहा है, गलत, जीरो है, जीरो की किसी के साथ गुना करते हैं तो जीरो ही आता है। इस प्रकार से ए विकल्प इसका बिल्कुल राइट है। जीरो गुना छः गुना पाँच, इसका मतलब तीस नहीं होगा, प्लस नहीं है, ये गुना है तो गुना में अगर एक बार जीरो आ गई तो जीरो ही हो जाता है। अगला सवाल देखिए, सवाल नंबर तेरह, स्क्रीनशॉट ले लो पहले, मुंह खुद मारो फिर देखना। यहाँ प्रश्नवाचक की जगह क्या आएगा। देखो दो का वर्ग प्लस एक, दो का वर्ग प्लस एक यानी पाँच लिखा हुआ है, ये नौ दस लिखा हुआ है, तीन का वर्ग प्लस एक, इधर लिखा हुआ है ग्यारह का वर्ग प्लस एक, इधर लिखा हुआ है सात का वर्ग प्लस एक, तो यहाँ क्या आने वाला है, दो तीन पाँच की सीरीज है, पाँच के बाद में फिर सात, सात के बाद में फिर ग्यारह, अभाज्य फिर आधारित है ये। पहले दो था, फिर तीन, तीन के बाद में अब यहाँ पाँच आने वाला है, पाँच के बाद में यहाँ सात था, सात के बाद में यहाँ ग्यारह है, तो ये अभाज्य की सीरीज है। इसमें अभाज्य संख्या का वर्ग लिखा हुआ है, पाँच का वर्ग प्लस एक, पाँच का वर्ग होता है पच्चीस, पच्चीस प्लस एक कितना हो जाएगा छब्बीस, और छब्बीस ही इस सवाल में बिल्कुल सही आंसर यहाँ हो जाएगा, ठीक है। सवाल नंबर चौदह देखो, अब की बार थोड़े बीच में आप लोगों को बताना है कि यहाँ बीच में क्या आएगा।
बीच में या तो जोड़ के देख लो या फिर घटा के देख लो या फिर गुना करके देख लो, तो कोई सा कोई ना कोई सा तो लॉजिक लगेगा ही। देखिए गुना करके देखो पहले, क्योंकि जोड़ से तो आएगा ना, ग्यारह और बारह तेईस और ये नौ छः पंद्रह हो जाएगा, मुश्किल है आना। ग्यारह गुना बारह करो, ग्यारह गुना बारह होगा एक सौ लगभग बत्तीस, और इन दोनों की आपस में गुना करो, नौ छः का चौवन, माइनस करके देखो चौवन, माइनस करोगे अठहत्तर आ जाएगा। ऊपर वालों की दोनों की गुना, नीचे वालों की दोनों की गुना, माइनस यानी घटा देना, तो बीच वाली संख्या प्राप्त हुई, बिल्कुल ठीक है। अब इसमें भी क्या करो, इन दोनों की आपस में गुना करो, चौदह धाम कितने हो गए एक सौ चालीस, इन दोनों की आपस में गुना करो, आठ सत्ते कितने हो गए छप्पन, माइनस करो, यहाँ चार, यहाँ से यहाँ, या यानी कितना बच जाएगा चौरासी। तो इस सवाल का राइट आंसर जाएगा चौरासी, ऊपर वालों की और नीचे वालों की गुना और बीच में माइनस कर दिया अंतर करके, ठीक है। पंद्रहवा नंबर सवाल देखो, कोई लॉजिक लगता है तो। पंद्रहवा नंबर सवाल, और ये सिंपल भी कहा जा सकता है क्योंकि ये शायद इसने ऐसे कर लिया है, जैसे कि चौंसठ का वर्गमूल होता है आठ, सात उनचास का वर्गमूल होता है सात, छत्तीस का वर्गमूल होता है छः, इन सबको आपस में जोड़ो, आठ छः चौदह और सात कितना हो गया इक्कीस, बिल्कुल ठीक है, वही लॉजिक इसने लगाया हुआ था। इसका इक्यासी का वर्गमूल होता है नौ, एक सौ इक्कीस का वर्गमूल होता है ग्यारह, सौ का वर्गमूल होता है दस, इन सबको जोड़ दो, ग्यारह नौ बीस और दस कितना हो गया तीस। तो इसने वर्गमूल निकाल के उनको जोड़ रखा है बस आपस में, और कुछ नहीं किया हुआ। सोलहवां नंबर क्वेश्चन देखो, थोड़ा सा थोड़ा सा आपको अपग्रेड लगेगा, लग-, लेकिन क्वेश्चन में होगा कुछ नहीं, होगा इसमें कुछ नहीं। देखिए थोड़ा सा लॉजिक हार्ड है पर बताता हूँ। ये बीच वाले से बीच वाले का मेल किया गया है, आठ चार बारह और इसका आधा करके यहाँ लिख दिया है, फिर सात तीन दस, दस इन दोनों का आधा करके बीच में लिख दिया, ये देखो लिख रहा है ना। आगे इनका देखो चार और दो छः, इनका आधा करके यहाँ लिख दिया, इनका आधा करके चार मतलब सॉरी दो और छः कितने हुए आठ, आठ का आधा चार। इसी प्रकार से इसे देखेंगे पाँच और एक छः, इनका आधा करके तीन लिख दिया, यानी आधा करके लिख रहा है। पहले बीच वाली संख्या को देखिए, सात और तीन दोनों जोड़े दस, दस का आधा किया पाँच, तो ऑप्शन तो पाँच से शुरू होगा, ये तो गलत हो गया पहले ही, ठीक है ना। फिर क्या काम किया था इसने, फिर किया था इसने ये वाली जो संख्या है इसके साथ जोड़ी थी, पाँच और एक छः, इसका आधा किया कितना आ गया तीन, ठीक है ना। तो ये पाँच और तीन से के, केवल एक ही ऑप्शन शुरू है, बी वाला, तो ये बी वाला ही ऑप्शन बिल्कुल यहाँ आपको ज़्यादा सॉल्व करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, ये बी वाला ही बिल्कुल इसका करेक्ट आंसर आपके सामने आ जाएगा, ठीक है ना। चलो अगला सवाल देखो, सवाल नंबर सत्रह, बताइए कि अब की बार यहाँ प्रश्नवाचक के स्थान पर क्या आएगा।
रोक कर इस सवाल को करो आराम से, तब देखना। छः चार दस, दस तीन तेरह, तेरह और एक चौदह, चौदह पंजे सॉरी चौदह और पाँच उन्नीस, उन्नीस सत्ते होते हैं एक सौ तैंतीस। सभी का योग करके गुना सात। अभी देखते हैं, आठ दो दस, पाँच पंद्रह, पंद्रह और तीन अठारह, अठारह चार बाईस, बाईस और छः, बाईस छः हो जाएंगे अट्ठाईस, अट्ठाईस गुना सात, आठ सत्ते छप्पन का छः हासिल पाँच, सात दूनी चौदह, पाँच उन्नीस। ठीक है, देखिए सभी संख्याओं का योग ऊपर हो चाहे नीचे हो, उनका योग करके गुना सात कर रखा है। बस इन सभी संख्याओं का योग करो और गुना सात कर दो, उत्तर आ जाएगा। ये लॉजिक लगाया हुआ है। दो और एक तीन और पाँच कितना हो गया आठ, आठ सात पंद्रह, पंद्रह तीन अठारह, अठारह चार हो गए बाईस, बाईस गुना सात करेंगे एक सौ चौवन आ जाएगा, है ना। सभी का योग करके गुना सात है। अगला सवाल देखो, सवाल नंबर अठारह, सवाल नंबर अठारह और इस वीडियो का अंतिम सवाल है। आप बताइए कि यहाँ प्रश्नवाचक के स्थान पर क्या आने वाला है। बस गुना लिखा हुआ है, दो दूनी चार, चार गुना तीन, चार तिया बारह, तीन दूनी छः, छः पंजे तीस ये लिखा हुआ, चार तिया बारह, बारह में माइनस एक की गुना करोगे तो माइनस बारह ही बिल्कुल इसका ठीक, ठीक आंसर हो जाएगा। चार तिया बारह, बारह गुना बारह गुना माइनस एक, अब गुना माइनस एक करोगे तो माइनस बारह ही इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, बताना कि इस वीडियो में कैसे सवाल थे।